पुरे देश में ईद का त्योहार मनाय जाएगा वहीं इस मौके पर राजधानी के पुलिस ने ईद शांती पूर्ण तरीके से बीते इसके लिए पुकता इंतिजाम किये हैं इसी दोरान प्राइम टीवी से लखनाओ के पुलिस कमिशनर डीके ठाकुर ने खास बातचीत की है आई आई आपको सुनाते हैं क्या कहा उन्होंने पुलिस कमिशनर डीके ठाकुर साथ सर इद है कल और बड़े पैमाने पर उत्तर प्रदेश के साथ साथ पुरे देश दुनिया में इद मनाई जाती राजधानी लखनो की बात की जाए तो सुरक्षा इंतिजामात किस तरह से किये गए देखिए मैं आपको और आपके माध्यम से दर्सकों और खासके लखनों के निवासियों को बतराना चाहूंगा कि पाक मेहना रमजान चल रहा है और उसकी आखिरी तारीक कल होगी जब इद मनाया जाएगा और इस रमजान के दौरान पूरे लखनों में अमन श्रांती का मह महार कायम रहा इस बीच हमारे दो जुलूस निकले उनिस्वीं जुलूस रिकिस्वीं जुलूस जो की करम सब्सक्राइब करें काफी संख्याम भी राई तादा आया आई और कापी सांधिर पून रहा अभी 29 तारीक को आपने देखा होगा अलविदा का नमाज भी सांधिर इसी करम में कल इद के नावाज आदा किया जाएंगे हम लोग उन सारी ब्यूस था कर रहा कि है हम नों संप्रणाएक के शीया सुनि निसे बात कर रहा हिं हिं दू धर्म दृम गुरू से बात की है हम लोगण मेंवीटिंग्स की है और तो इन सब सारी बेवस्थान के अनुसार में समझता हूँ कि कल ईदकत यहार भी सबसल संबन हो गया है। सर लॉड़ स्पीकर को लेकर के भी लगातार कारवाईया हो रही है तो कल को लेकर के कुछ अहम इंतजामात लॉड़ स्पीकर पर किये गए हैं। लगातार भी सब्सक्रावाईया जाड़ी है और इसमें लखनों के वासियों हमारा काफी सहयोग दिया है। इद का तेवहार है वो शांती पुन तरीके से पूरा हो सके। क्याबरा पसंद शुब हमके साथ में रितिन प्राइम टीम।